मौदा से इस समय एक बड़ी खबर आ रही है। पुलिस ने रेत चोरी की गंभीर मामले में तीन ट्रकों को जब्त किया है, जिनमें बिना किसी रॉयल्टी के अवैध रूप में लदी रेती पाई गई है।
इस कार्रवाई में कुल इकहत्तर लाख रुपयों का माल जब्त किया गया है। आइए जानते हैं पूरी घटना का विवरण। मौदा पुलिस को 23 अक्टूबर 2024 को रात लगभग 9 बजे गुप्त सूचना मिली कि दो ट्रक चोरी की रेत लेकर भंडारा से nagpur जा रहे हैं। वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रमोद घोंगे ने तुरंत टीम को कार्रवाई के निर्देश दिए। पुलिस टीम अतुल निम्बाटे और शुभम ईश्वरकर भी शामिल थे। टीम ने बिना देर किए मौदा वाई पॉइंट के सामने रबड़ीवाला होटल के पास नाकाबंदी की और जांच के दौरान पता चला कि दोनों ट्रक में रेत भरी हुई थी, लेकिन रॉयल्टी की कोई रसीद नहीं थी। ट्रक में 10 ब्रास रेत लदी हुई थी, जिसकी कीमत पचास हजार रुपये आंकी गई। वहीं ट्रक में एक पीतल रेत कीमत पचास हजार रुपये थी। पुलिस ने दोनों ट्रकों को जब्त कर लिया है और इनका कुल मूल्य इकहत्तर लाख रुपए बताया गया है। BCN NEWS के लिए मौदा से अचल तिजारे की रिपोर्ट।